आप देख रहे हैं रास्ट्रिय हिंदी न्यूज अभी तक उन्होंने इस बारे में कोई अभीकारिक बयान भी जारी नहीं किया है सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि रश्मिका के मैनिजर ने उनके साथ 80,000,000 रुपे का फ्रॉड किया था अलकि वह इस बात पर अब तमाशा नहीं बनाना चाते इस मामले पर खुझ से ही एक्शन लेते हुए उन्होंने मैनिजर को काम से निकाल दिया फिलाल के लिए इतना ही देश दुनिया कि तमाम बरी खबरों को जानने के लिए बने रहे हैं राष्ट्रिय हिंदी न्यूज के साथ जाहिए लुए आप देख रहे हैं राष्ट्रिय हिंदी न्यूज